आज एक गुलूगराम ने तीन प्रज़जनाओं का उद्खणिक गया है सबसे पहले जो 600E रिक्षा आज एक गुलूगराम के पटिक्लर जोन उनको चलाने आस शुरू किया है सब्सक्राइब करने का वारा कार्ण में बाराजार रिक्षाओं को प्रोडूशन को स्वाप किया जा सके और एन्वायरमेंट की दिश्री से पातावन पुशुरू करने का एक बड़ा प्रजेक्ट किसी मरकार भुपत पुश्रा प्रजेक्ट सोनीपत में आज यहां उनलाइ जान किया गया है वेस्ट अनरजी का जो प्रजेक्ट है सोनीपत पानीपत का मिला आधर के मूर्थल में एक बड़ा प्रजेक्ट लगाया गया जेबियम कंपनी के साथ प्राइवेट पार्णर्शिप प्रजेक्ट लगा है आठ मेगावाट फावर जोसमें जनेशन होगी और यह वाइस साल प्रजेक्ट के साथ में उसकी जो लाइफ करो रहेगी उसको जया शुरूर के आगया है दोनों जनों की जो प्रिस्पलिटीज है उनका वेस्ट वाजाए गार उससे अनरजी ज़गा होगी जिभी वातावन कोश्वत करने के लिए और प्रयावर्ण की द तो पूरा किया है और आज से वहाँ पार्ड़ स्पलाई जो है शुद्व पानी की वहां के लोगों को तीन लाख लोगों को जो भी वहां रिजिट्स हैं उनको जिए इसका लाव कि सब्सक्राइब है तो यह तीन ज़गे लिए आपनी जारी है हर्याना में ऐसा क्यों कि यृःफके वह मंतरी बने हैं और मंतरी पत के राजिए खेद्रीा के अंदर लोगों ने उनका सम्वान करने यह हैं उस्हार जूए जाओगान के लिए इससंता ने उटका ने विह गया है। उसको समानित किया जाता तो स्वावाई उस व्यक्ति के ओपर भी बड़ी जिवर ही आ जाती ही जन्ता के अधिक्षाउं को पुराना है पर क्या दखता है कि इस यात्रा में बीज़ेटी के कारे करता हो नेता खुद तो कोरोना के प्रोटोकल की दर्शिया उड़ाते दिखने हैं उसकर आपके आगे तर आपने भी मास्क ने लगाया हुआ है आइसा नहीं है बात ही है कि इस समय जैसे जैसे समय बदल रहा है मैंसे वैसे करोना में इसे पुड़ा बाहर आ रहे हैं और दूसरी लहर जो है वो धरे दरे कम होगी अमरे प्रोटोकल में भी आपने बहुती है और यात्रा पहले भी निकलती रही है आज भी है अब हमारा में फोकस जो है वो सस्टेनेबलीटी पे और सस्टेनेबलीटी में किस तरीके से जो ऐसी चीजें से इस्पेशली एनवायरमेंट से रिलेटेड कही चीजों में ध्यान दिया है उसमें हम इलेक्ट्रिक बसे बना रहे हैं हम सोलर पावर जणरेट कर रहे हैं और ह हमने अब नए फील्ड में एंटर किया बेश्ट्व एनरजी और बेश्ट्व एनरजी के जिस प्लांट का आज होने अच्छा दिन हो नहीं सकता था कि हिंदुस्तान के हमारे भारत वर्ष के पिछहतर में गंतंत्र दीवस पर इसका उद्गाटन हुआ है हमारे लिए सब की यह बहुत गौरव की बात है कि आज हम इसको कर पाएंगा इसमें लगभग साड़े साथ सो टन का डेली प्रोड़क्शन साड़े साथ सो टन कचरे का डेली यूज होगा जो कि हम इकठा करेंगे सोनी पत और पानी पत से और उसके आसपास के इलाकों से जैसे गन्ना और समा जो कि हम ग्रिड में डेली फीड कर देंगे अब कर दो क्या है जैसे मैंने का यह पहला प्लांट है इसी तरीके के हम और भी प्लांट लगाएंगे और हमने रिसेंटली भारत सरकार की पेट्रूलियम मिनिस्ट्री के साथ ही साइन किया है जिसमें हम लोग बायो गैस प्लां से रिलेटेड प्लाजिक्स में विशेश रूप से हमारा ध्यान है आएंगे सुरेंदर कुमार आरिया चेर्मेन अप्जेदी मुटो थैंक्यू सो मच बाकी लेटस खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले